हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों आपने टेंथ किया हुआ है, ट्वेल्थ किया हुआ है, आईटीआई पास है या डिप्लोमा होल्डर्स हैं या ग्रेजुएशन किया हुआ है, पोस्ट ग्रेजुएशन किया है और आपकी इच्छा है कि आप दिल्ली में जॉब मिल जाए तो आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। Delhi subordinate service selection board ने लेटेस्ट वैकेंसी अनाउंस कर दी है दिल्ली सर्किल्स के लिए। तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे इसी वैकेंसीज के बारे में कि कौन कौन इसको अप्लाई कर सकता है, क्या है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो लेट्स डू इट. दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अभी तक अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लें अगर आप चाहते हैं कि आपको टाइमली गवर्नमेंट जॉब्स की इन्फॉर्मेशन, प्राइवेट जॉब्स की इन्फॉर्मेशन या वर्क फ्रॉम होम जॉब्स की इन्फॉर्मेशन मिल जाए तो। और हाँ, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। दोस्तों आप लोग लाइक भी नहीं करते तो लाइक जरूर कर दीजिए वीडियो के, उससे हमारा मोटिवेशन बहुत बढ़ता है। तो सब बात करते हैं इस वैकेंसीज़ के बारे में। दोस्तों ये वैकेंसी ऑफर की जा रही है, वो वैकेंसी आपकी दिल्ली के लिए है। तो दिल्ली में बहुत सारे लोग जानते हैं कि प्राइवेट जॉब्स करने वाले हों चाहे गवर्नमेंट जॉब्स के लिए बहुत एग्रेसिव रहते हैं कि हमें दिल्ली में जॉब मिल जाए, क्योंकि बहुत सारी कंपनियां भी वहाँ पर हैं और एक एनवायरनमेंट अलग होता है। तो आप ही के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि आपको मौका मिल रहा है दिल्ली में जॉब करने के लिए, जो कि डिफरेंट कैटेगरीज है, यानी हर कैटेगरी के लोगों के लिए। ये नहीं कि आपने केवल ट्वेल्थ किया हुआ या टेंथ किया हुआ या ग्रेजुएट हैं आप, आई टी ओ, मतलब सबके लिए है। जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन है, हर आप क्वालिफिकेशन के लिए आपकी यहाँ पे जॉब्स अवेलेबल है। और इसमें एक खास बात और है कि आपके पास अगर डिग्री ज़्यादा है, सपोज करें आपने आईटीआई भी किया हुआ है, डिप्लोमा भी किया हुआ है, तो आपके पास ये ऑप्शंस हैं कि आप एक साथ मल्टीपल जॉब्स अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन वहाँ पर एक कंडीशन है जो आपको ध्यान रखनी है कि अगर आप अप्लाई करते हैं दो जॉब्स के लिए या तीन जॉब्स के लिए, तो जो दिल्ली का ये बोर्ड है ये राइट रखता है कि वो दो जॉब्स की जो एग्ज़ाम्स है वो एक ही दिन रख सकता है। तो उस केस में आपको एक एग्ज़ाम जो है मिस करना पड़ेगा। तो इस बात को आप ध्यान रख के फिर अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं जॉब्स डिटेल्स के बारे में। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करते हैं। तो एप्लीकेशन जो है ऑलरेडी स्टार्ट हो गई है, जिसका इनिशियल स्टार्टिंग डेट था 15 मार्च 2021 और जो लास्ट डेट अप्लाई करने का है वो आपका है 14 अप्रैल 2021। दोस्तों सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है एप्लीकेशन फ़ीस की। तो एप्लीकेशन फ़ीस इसमें बहुत ही कम रखा गया है। जो जो भी कैंडिडेट्स आपके जनरल, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनके लिए मात्र हंड्रेड रुपीज़ रखा गया है। वहीं पे जो एस सी, एस टी या पी एच कैंडिडेट्स के हैं या कोई और कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं तो उनके लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है, उनके लिए नील है। अब दोस्तों बात करते हैं वैकेंसी डिटेल्स की। देखिए वैकेंसी जो है बहुत ज़्यादा है, ऑलमोस्ट आपकी 1809 वैकेंसीज हैं और हर जो भी आपके कैटेगरीज है सब में अलग अलग वैकेंसी है। तो इसको ध्यान से आप समझिएगा और इसको आप पढ़ भी लीजिएगा किस वैकेंसी में आपको अप्लाई करने जाना है। बात करते हैं सबसे पहले की। सबसे पहले जो पोस्ट है टेक्निकल असिस्टेंट है पब्लिक हेल्थ, इसमें नंबर ऑफ पोस्ट जो है टू और इसके लिए क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए, टेंथ आपने क्वालिफाई किया होना चाहिए, प्लस आपका आपके पास टू ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए उस फील्ड के रिगार्डिंग, यानी जो अपने टेक्निकल असिस्टेंट पोस्ट अप्लाई कर रहे हैं तो इसके रिगार्डिंग आपके पास और टू ईयर्स का डिप्लोमा होना चाहिए। बात करते हैं एज लिमिट की, तो एज लिमिट जो आपकी है एटीन से ट्वेंटी सेवन होगी, मीन्स आप कम से कम अठारह साल की होनी चाहिए जो नॉर्मली बात है, और मैक्सिमम ट्वेंटी सेवन ईयर्स। इसके अलावा जो एज का रिलैक्सेशन है एज पर गवर्नमेंट रूल्स आपको अप्लीकेबल होगा। मीन्स ओबीसी के लिए आपको थ्री इयर्स और एस सी के लिए फाइव ईयर्स वो भी अप्लीकेबल हैं। तो जो सभी कैटेगरीज दी गई सब में ऑलमोस्ट जो एज की लिमिट है वो आपका यही है एटीन से ट्वेंटी सेवन, इसको आप ध्यान रखिएगा। बात करते हैं दूसरे पोस्ट की, तो जो है टेक्निकल असिस्टेंट प्रिंटिंग, इसमें भी आपके नंबर ऑफ वैकेंसीज है टू और इसमें भी आपने 10th पास किया होना चाहिए, प्लस टू इयर्स का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। थर्ड वैकेंसी की बात करते हैं तो टेक्निकल असिस्टेंट सिविल, इसमें भी आप टेंथ क्वालिफाई होने चाहिए, प्लस टू इयर्स का डिप्लोमा आपको इसमें भी चाहिए रिलेटेड ट्रेड के अकॉर्डिंग। बात करते हैं फोर्थ की, तो है टेक्निकल असिस्टेंट केमिकल, इसमें भी आपके पास टेंथ क्वालिफाई होना चाहिए, प्लस टू ईयर का डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए रिलेटेड ट्रेड के लिए। दोस्तों बात करते हैं अगली वैकेंसीज के बारे में है, जो है टेक्निकल असिस्टेंट आपका इंटीरियर डिज़ाइनर, इसमें भी आपके पास टेंथ क्वालिफाई होना चाहिए, प्लस आपके पास टू ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए इस ट्रेड के अकॉर्डिंग। देन बात बात करते हैं नेक्स्ट वैकेंसीज के बारे में, जिसमें टेक्निकल असिस्टेंट ऑटोमोबाइल्स, इसमें भी आपके पास टू ईयर टू ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए इस ट्रेड के रिकॉर्डिंग और प्लस टेंथ आपका क्वालिफाई होना चाहिए। बात करते हैं अगली वैकेंसीज के बारे में, जो है टेक्निकल असिस्टेंट प्रोडक्शन, इसमें भी आपके पास टू ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए और आप टेंथ क्वालिफाई होने चाहिए। हम बात करते हैं नेक्स्ट जो आपकी जॉब है, ये है टेक्निकल असिस्टेंट मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स, इसमें आप 10th पास होना चाहिए और इसमें भी आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए टू ईयर्स का इस ट्रेड के अकॉर्डिंग। बात करते हैं नेक्स्ट जो आपका है technical assistant modern officer practice in Hindi, ध्यान रखिएगा ये हिंदी के लिए है, तो इसमें आप इसमें भी आप टेंथ क्वालिफाई होना चाहिए और प्लस आपके पास टू ईयर का डिप्लोमा इसमें भी होना चाहिए। बात करते हैं नेक्स्ट ऑफिस जो जॉब्स है technical assistant instrumentation and control, इसमें भी आप टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज आपके टू हैं और आपको टेंथ क्वालिफाई होना चाहिए, प्लस आपके पास भी टू ईयर का डिप्लोमा इसमें भी होना चाहिए। और नेक्स्ट आपका है टेक्निकल असिस्टेंट प्लास्टिक्स, इसमें भी आप total number of vacancies two हैं, आप इसमें भी 10th पास आपके होने चाहिए, प्लस टू ईयर का आप डिप्लोमा इसमें भी आपकी होनी चाहिए। नेक्स्ट आपका है लेबोरेटरी अटेंडेंट, इसमें आपके टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज 66 है और इसमें आपके bachelor degree in science BSc with PCM PCB या कोई भी ग्रुप ग्रुप सब्जेक्ट आपके पास होना चाहिए। ध्यान रखिएगा इस बात का कि इसमें थोड़ा सा जो एजुकेशन का क्राइटेरिया था चेंज हो गया है। नेक्स्ट आपका है असिस्टेंट केमिस्ट, जिसमें आपके पास टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज जो है 40 है। इसमें आप आपको चाहिए bachelor degree with chemistry as a subject plus two years experience आपको चाहिए या मास्टर डिग्री आपको चाहिए। नेक्स्ट आपका है assistant engineer E and M, जिसमें आपको नंबर ऑफ पोस्ट है 14, जिसमें आपको BE BTech mechanical engineering या इलेक्ट्रिकल में होना चाहिए। नेक्स्ट आपका है junior engineer electrical and mechanical, जिसमें आपकी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है 62 और इसमें भी आपके पास BE BTech diploma electrical and mechanical engineering आपके पास होनी चाहिए। और इसमें जो एज की लिमिट है, एज की लिमिट को इंक्रीज कर दिया गया है। ये आपकी एज की लिमिट है 18 से ट्वेंटी और थर्टी। इससे पहले जो जॉब्स थे उसमें एज की लिमिट थी 18 से 27, यहाँ पे तीन साल और बढ़ा दिया गया है। साथ ही आपकी जो एज का रिलैक्सेशन है वो भी इसमें आपको मिलता रहेगा। बात करते हैं नेक्स्ट जॉब्स के लिए जो है ड्राफ्ट्समैन ग्रेड वन, जिसमें आपके टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है 16। इसमें भी आप 10th पास आपके होने चाहिए, प्लस आपके पास थ्री इयर्स का डिप्लोमा होना चाहिए आर्किटेक्चर में या आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए ड्राफ्ट्समैनशिप में, प्लस टू ईयर का अगर एक्सपीरियंस है तो बहुत ही अच्छी बात है। नेक्स्ट आपका है पर्सनल असिस्टेंट, जिसमें आपकी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 84 और आपके पास जो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए ये है ten plus two intermediate with stenographer और आपके पास डिक्टेशन में हिंदी और इंग्लिश में हंड्रेड वर्ड्स पर मिनट की टाइपिंग आपके पास स्पीड होनी चाहिए। नेक्स्ट आपका है फार्मासिस्ट आयुर्वेदा, जिसमें आपकी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 24, इसमें आपके पास क्लास ट्वेल्थ आपने क्वालिफाई किया होना चाहिए, प्लस टू ईयर का डिप्लोमा हो या ट्रेनिंग हो इस ट्रेड के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट आपका है फार्मासिस्ट यूनानी, जिसमें आपके टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है 14 और आपके टेंथ क्वालिफाई होना चाहिए, साथ ही दो इयर्स का पास डिप्लोमा या डिग्री होनी चाहिए इसके इस ट्रेड के रिगार्डिंग। नेक्स्ट आपका है फार्मासिस्ट होम्योपैथिक, जिसमें आपके टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है 44, जिसमें आप 10th पास होने चाहिए, प्लस आपके पास टू ईयर्स का डिप्लोमा या ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट होना चाहिए। नेक्स्ट आपका है असिस्टेंट डायरेक्टर, जिसमें टोटल नंबर ऑफ फोर्स है, पोस्ट है थ्री, इसमें आपको चाहिए एमबीए यानी मास्टर डिग्री इन बिजनेस में आपके पास ये डिग्री होनी चाहिए। नेक्स्ट आपका है असिस्टेंट ग्रेड टू, जिसमें आपका टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है ट्वेंटी एट, इसमें आपके टेन प्लस टू में इंटरमीडिएट एग्जाम विथ सीसीसी और बैचलर विथ एनी स्ट्रीम, आपको बैचलर डिग्री भी होनी चाहिए। नेक्स्ट आपका है जूनियर स्टेनोग्राफर, जिसमें आपको टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है थर्टीन और इसमें आपके पास टेन प्लस टू होना चाहिए विथ स्टेनोग्राफर और इसमें आपके जो डिक्टेशन है वो इंग्लिश में एटी वर्ड्स पर मिनट होना चाहिए। नेक्स्ट है जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रॉनिक्स, जिसमें आपको टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी थर्टी वन और आपने बी बी टेक किया होना चाहिए इसके लिए। नेक्स्ट आपका है साइंटिफिक असिस्टेंट बायोलॉजी, इसमें आपके पास टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है सिक्स और इसमें आपने मास्टर डिग्री इन जियोलॉजी किया होना चाहिए, या बॉटनी है या जो भी आपकी साइंस के स्ट्रीम्स होती है बायोलॉजी के रिगार्डिंग, उसमें सब उसी में भी आपने डिग्री की होनी चाहिए। नेक्स्ट आपका सिक्योरिटी सुपरवाइजर, जिसमें आपको टोटल ऑफ पोस्ट है नाइन, इसमें आप क्लास टेंथ क्लास टेंथ आपने क्वालिफाई किया होना चाहिए, इसमें आपको डिप्लोमा या आई की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट है असिस्टेंट फोरमैन, जिसमें आपको टोटल ऑफ वैकेंसी वन फिफ्टी एट, जिसमें आपको जो क्वालिफिकेशन चाहिए वो डिप्लोमा इन ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में आपका डिप्लोमा होना चाहिए या मैकेनिकल इंजीनियरिंग में होना चाहिए। अगर इसके अलावा आपका दो ईयर का एक्सपीरियंस हो तो भी बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट आपका है कारपेंटर क्लास सेकंड, जिसमें आपके टोटल ऑफ वैकेंसीज है फोर, जिसमें आपके पास आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए इन कारपेंटर ट्रेड, क्योंकि आप कारपेंटर काम करेंगे तो जाहिर सी बात है कि उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है असिस्टेंट फिटर सुपरवाइजर, जिसमें नंबर ऑफ वैकेंसीज है इलेवन और इसमें आपको क्लास टेंथ आप क्वालिफाई होना चाहिए, प्लस वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास इस ट्रेड के रिगार्डिंग। नेक्स्ट आपका है प्रोग्रामर, जिसमें टोटल ऑफ वैकेंसीज है फाइव, जिसमें आपको बैचलर डिग्री चाहिए किसी स्ट्रीम से, प्लस एट थाउजेंड की depression per hour data entry work, ये आपकी स्पीड होनी चाहिए। और नेक्स्ट आपका है टीजीटी डीफ एंड बम जो गूँगे और बहरों के लिए होता है उस डिपार्टमेंट में आपका है 19 वैकेंसी टोटल है, जिसमें आपको बैचलर डिग्री होनी चाहिए किसी भी स्ट्रीम में। अगर बीएड किया हो और डिप्लोमा भी किया हो तो काफ़ी अच्छी बात है आपकी है। एंड लास्ट आपका है स्पेशल एजुकेटर प्राइमरी, जिसमें आपको टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है 1126, यानी सबसे ज़्यादा वैकेंसीज आपकी इसी कैटेगरी में है, जिसमें आपको जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए ये है ten plus two intermediate with diploma in special education, ये आपके पास होना चाहिए, तब आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसकी भी मैक्सिमम जो एज है वो थर्टी ईयर्स है और साथ में जो एज का रिलैक्सेशन है वो सारी चीज़ यहाँ पे अप्लीकेबल हैं। दोस्तों बात करते हैं अप्लाई कैसे करना। अप्लाई करने का तरीका सबसे सिंपल है, ऑफलाइन आपका कोई भी एप्लीकेशन नहीं जाएगा, सारा जो एप्लीकेशन है ये ऑनलाइन ही होगा। जो इनकी साइट है उस साइट पे जाकर आपको अप्लाई करना पड़ेगा, तो ध्यान रहे इसको अभी अप्लाई कर लिए, लास्ट टाइम का वेट मत करिए। दोस्तों बात करते हैं एग्जाम्स का, तो एग्जाम का शेड्यूल जो है इसमें आपका तीन तरीके से है। एक है tier one, then tier two, then skill set, skill test, मतलब मीन्स जिस भी ट्रेड में आपने अप्लाई किया है उसके स्किल के रिगार्डिंग आपका ये एग्जाम्स होगा। सबसे पहले बात करते हैं टीयर वन के लिए, तो उसमें आपका नॉर्मली जो एक क्वेश्चन पेपर होता है आपने देखे होंगे, जिसमें जनरल अवेयरनेस, जनरल इंटेलिजेंस है, reason ability, arithmetic, numerical ability, Hindi language, comprehension, ये सारी चीज़ें आपके आएंगे। अब बात करते हैं टीयर टू के एग्जाम्स की, तो टीयर टू एग्जाम में आपका जो M C Q type questions होंगे और ऑब्जेक्टिव टाइप भी हो सकते हैं, जिसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं। इसमें आपका पार्ट वन होगा, पार्ट वन में आपके कई सारे क्वेश्चंस होंगे जिसमें जनरल इंटेलिजेंस है, क्वांटिटी एप्टीट्यूड है, जनरल अवेयरनेस है, देन इंग्लिश लैंग्वेज है। एंड देन पार्ट टू में आपका डिस्क्रिप्टिव होगा, जिसमें आपको जो भी क्वेश्चंस होंगे उसमें आपको लिखने के लिए दिए जाएंगे, जो कि एनेक्सर मेंशन होंगे, उसको एक बार स्टडी कर लीजिएगा और साइट पे जाकर डाउनलोड करके नोटिफिकेशन को क्या-क्या इसमें पूछ सकते हैं। दोस्तों जो टीयर वन है इसमें नॉर्मली आपका 200 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर होगा। ठीक वैसे ही आपका टीयर टू है, टीयर टू में अभी आपका कुछ हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, या दोनों को कंबाइन करके ही आपका एक रिजल्ट निकाला जाएगा कि जिसमें दोनों का वेटेज ऐड किया जाएगा। वेटेज जो आपका फर्स्ट में आपका वन सेवेंटी फर्स्ट फर्स्ट में आपका 75% वेटेज को ऐड किया जाएगा, सेकंड में आपका 25% वेटेज को ऐड किया जाएगा। मीन्स जब जब दोनों वेटेज को ऐड कर दिया जाएगा तब आपका रिजल्ट निकल पाएगा। उसके बाद ही ये लिस्ट निकलेगी, उसके बाद आपका स्किल टेस्ट भी इसमें इन्वॉल्व किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों इसमें क्वालिफाइंग करने का एक और है कि आपको मिनिमम इतने मार्क्स लाएंगे आप तभी क्वालिफाई कर सकते हैं। तो भी क्राइटेरिया किया गया है कि अगर जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको 40% मार्क्स लाना कंपलसरी है, तभी आप क्वालिफाई करेंगे। ऐसे ही आप अगर ओबीसी दिल्ली एरिया से बिलोंग करते हैं तो आपको 35% मार्क्स लाना कंपलसरी है। और वहीं पे आप एससी, एसटी या पीएचडी, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स हैं तो उसमें आपको 30% मार्क्स लाना कंपलसरी है, ध्यान रखिएगा। और इसको एक्स सर्विस जो मैं एक्स जो एक्स सर्विस मैन होते हैं उनको 5% एक्स्ट्रा रिलैक्सेशन प्रोवाइड किया जाएगा। तो दोस्तों ये था पूरा डिटेल आपको इस जॉब के बारे में। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको दिल्ली में जॉब करना है तो अभी आप इस जॉब से अप्लाई कर लें, या आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर करें, क्योंकि आपके बहुत सारे ऐसे दोस्त होंगे या रिलेटिव्स होंगे जो इस जॉब्स के लिए या दिल्ली में जॉब करने के लिए इच्छुक है, तो उनके लिए बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो को पसंद आए तो उसके एक लाइक तो जरूर बनता है। मिलता है आपको अगले वीडियो में किसी नए जॉब्स के बारे में। पूरा वीडियो देखने के लिए प्यारपूर्वक धन्यवाद।